दोस्तों वेरी गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सभी लोग। और आज हम लोग बात करेंगे Current Affairs, आज की Current Affairs यानी कि 20 मार्च से संबंधित जितने भी महत्वपूर्ण Current Affairs हैं उनमें। और दोस्तों हम लोग यहाँ पर पहले देख लेते हैं कि कौन सा प्रश्न जो है वो आज आपका आज का प्रश्न रहेगा, जो कि कल के जो नोट्स होते हैं उससे पूछे जाते हैं। दोस्तों आज का प्रश्न है सरस्वती सम्मान के बारे में दिए गए कथनों पर विचार करें, है ना। आपको बताना है कि सरस्वती सम्मान जो है वह, तो ये सरस्वती सम्मान के बारे में आपको बताना है कि सत्य कथनों का चयन करें। यह सम्मान के के बिरला फाउंडेशन द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे से दिया जाता है। ये आपका पहला स्टेटमेंट है। दूसरा है, पहला सरस्वती सम्मान हरिवंश राय बच्चन जो जी को दिया गया था और वर्ष 2023 का सरस्वती सम्मान जो है मलयालम कवि प्रभा वर्मा को दिया गया। आपको बताना है इसमें से कौन सा कथन सही है, केवल एक दो, दो तीन, एक तीन और एक दो तीन सभी। ये आज का प्रारंभिक परीक्षा का प्रश्न है। वहीं मुख्य परीक्षा का आज का प्रश्न है, उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान कहाँ बनते हैं? हाल ही में आए कुछ प्रमुख चक्रवाती तूफानों का वर्णन करें, ये आपको बताना है। चक्रवाती तूफान के बारे में आज थोड़ा सा हम लोग समझेंगे भी और इस पे जो है बेसिक जो है इन्फॉर्मेशन आप जो है ले सकते हैं अपने जो है नोट्स के माध्यम से। तो ये कंप्लीट जानकारी के बारे में हम लोग देखेंगे और साथ ही हम देखेंगे कल के जो प्रश्न पूछा गया था उस पर आज कुल छः सात जो न्यूज़ हैं उन पर भी हम लोग डिटेल वार्तालाप करेंगे। तो कल हमने देखा था दोस्तों, एक बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संबंधित मुख्य परीक्षा का, उसको हमने देखा। साथ ही आज का जो पेपर, आ, कल का जो प्रश्न था उसके बारे में हम बात कर लेते हैं। हाल ही में निर्वाचन आयोग द्वारा निम्न में से किसे राष्ट्रीय दिव्यांग आइकॉन घोषित किया गया? तो दोस्तों ये शीतल देवी हैं, इनको घोषित किया गया। ये तीनों ही, चारों ही खिलाड़ी जो है ये दिव्यांग हैं, यानी कि ये लोग जो है स्पेशली एबल्ड होते हैं और इनके लिए जो है एक नया शब्द जो है वो लाया गया है। तो दिव्यांग देवेंद्र झाझरिया, ये सभी जो है किस फील्ड से हैं आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इनकी चारों की फील्ड किस फील्ड से है, ठीक है ना, किस फील्ड से हैं, किस क्षेत्र में ये खेलते हैं। ये सारे स्पोर्ट्स पर्सन हैं और सभी ने भारत का नाम रोशन किया है बड़े स्तर पर, ठीक है। देवेंद्र झाझरिया, दीपा मलिक, शीतल देवी। शीतल देवी को अपनी हमने देखा था कि राष्ट्रीय आइकॉन बनाया गया किसके द्वारा, nation election commissioner, national election commissioner द्वारा, कमीशन द्वारा जो है इसको बनाया गया है। अब दोस्तों आपसे सर्वाइकल कैंसर पर एक प्रश्न पूछा गया था, सर्वाइकल कैंसर कैसे होता है, भारत में इसके बढ़ते प्रसार पर रोकथाम कैसे लगाई जा सकती है, कुछ सुझाव प्रस्तुत करें।
तो इसके बारे में हम लोग आज देखेंगे। साथ ही दोस्तों हम आज की बात करते हैं, आज के करंट की बात करते हैं। उससे पहले हमारे कुछ जो है टाइम टेबल है, उस पर हम लोग देख लेते हैं कि ये टाइम टेबल जो है आपको निःशुल्क मिल जाएगा, हमारे नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उससे आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे, आप वहाँ से ले सकते हैं WhatsApp Group से। वहाँ से जो है ये पूरे 120 दिन की पूरी रणनीति है, कैसे आप जीएस पेपर 1 2 3 4 6 सभी और साथ ही साथ आरओ आरओ की भी कंप्लीट तैयारी कैसे करें। हमारे कुछ बैचेज हैं, जैसे समग्र बैच है हमारा, जो है सचिवालय बैच है, इन सभी की कॉस्ट जो है हमारे ऐप पर आपको मिल जाएगी और वहीं से आप ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। रामबाण बैच है, आपकी लेखनी बैच है, सुधार बैच है, Current Affairs का है और एक समर्थ बैच यूपीपीसीएस के लिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Dhananjay Singh आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने प्लेटफॉर्म Abhiyaan Civil Services पर, जिस पर हम लोग बात कर रहे हैं Current Affairs पर। Current Affairs की आज जो प्रमुख खबरें हैं उन पर हम लोग फोकस करते हैं। प्रमुख खबरों में दोस्तों आपका daily Current Affairs का जो पहला टॉपिक है वो है आपका चक्रवाती तूफान मेगन। तो आप सभी को पता है कि जो उष्णकटिबंधीय चक्रवात जो हैं वो होते हैं, वह भारत, ऑस्ट्रेलिया आदि देशों में आ, होते हैं। टाइफून उनको कहीं कहीं पर कहा जाता है, कहीं हरिकेन कहा जाता है। तो इसके बारे में हम लोग डिटेल जो है बेसिक क्लास में हमने किया है। ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी क्षेत्र में कारपेंट्रिया की खाड़ी में, तो इसको आपको क्या करना है, आज मैप में लोकेट करना है, ठीक है ना, मैप में लोकेट करना है। हालांकि मैं कोशिश करूंगा कि कुछ जो है इसमें इनोवेटिव चीज़ें लाऊं, हालांकि क्लास बहुत लंबी हो जाती है, इस वजह से इसको मैं छोटी क्लास रखने की कोशिश कर रहा हूं कि 15 से 20 मिनट में ये कंप्लीट जो है आपके Current Affairs के साथ साथ जो है उत्तर लेखन अभ्यास भी आपका हो जाए, जो कि आपको आधे घंटे टोटल लगेंगे। नोट्स भी शेयर की जाते हैं हमारे WhatsApp Group में, आप 8802913517 पर व्हाट्सअप करके डिटेल जानकारी ले सकते हैं। ऑस्ट्रेलिया के उत्तरी क्षेत्र में कारपेंट्रिया की खाड़ी के दक्षिण पश्चिमी भाग में स्थित बोरोलुलो बोरोलुला शहर प्रभावित है। इसमें माना गया कि 130 किलोमीटर पर आवर की गति से यानी 200 किलोमीटर के आसपास भी ये गति बढ़ने की संभावना थी। चक्रवाती तूफान मेगन, मेगन का नाम आप याद रखिएगा, आने की संभावना है और 200 मिलीमीटर से अधिक की बारिश की भी संभावना जताई जा रही है। आज ये तूफान जो है आ चुका होगा, जिसके बारे में कुल डिटेल न्यूज़ जो है हम कल के प्रश्न पर भी देखेंगे। कल जो है हमारा उत्तर भी यहीं से रहेगा। चक्रवाती तूफान से प्रश्न भी आपसे मुख्य परीक्षा से पूछे गए हैं। यूपीएससी की जो सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा 2024 यानी कि यूपीएससी की जो प्री परीक्षा थी वो स्थगित कर दी गई है 16 जून को। इससे पहले दोस्तों ये परीक्षा जो है 26 मई को होने वाली थी, जो कि काफ़ी राहत की सांस मिली है और सारे एस्पिरेंट को कि जो जो है विभिन्न इधर उधर के एग्जाम में फंसे हुए थे, खास करके यूपीपीसीएस और झारखंड के एग्जाम में फंसे हुए थे।
दोनों एग्ज़ाम लगभग जो है आप एक ही दिन थे, तो उन सभी के लिए बहुत ही राहत भरी सांस होगी। एक महीने का और टाइम मिल गया है आपको, तो यहाँ पर एक महीने का बीस दिन का आपको और टाइम मिल गया है। और ये चुनाव के कारण हुआ है और किसी कारण नहीं, क्योंकि इसी दिन चुनाव होने वाले थे। आयोग ने आगामी चुनाव आम चुनाव के कारण जो है परीक्षा स्थगित की है। यूपीएससी की प्रारंभिक परीक्षा जो है सिविल सेवा और भारतीय वन सेवा दोनों एक ही साथ होती है, वो स्थगित कर दी गई है दोस्तों। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। विनय कुमार एक आ, ऐसे ही वन लाइनर जो है पर्सन इन न्यूज़ में आप देख सकते हैं, उन्नीस सौ बानवे बैच के हैं, भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी हैं। विनय कुमार को रूस में भारत का नया राजदूत नियुक्त किया गया है। वर्तमान में म्यांमार के म्यांमार में भारत के राजदूत, ठीक है ना। ये तीन न्यूज़ आज की महत्वपूर्ण न्यूज़ रही। आगे हम देखेंगे signals technology evaluation and adoption group stage जो है ये बनाया गया है और ये काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आपने बहुत सारी मूवी देखी स्टार वार्स, और आप देखते होंगे बहुत सारे जो है आर्मी की जो एडवांस टेक्नोलॉजी है उसको लेकर के आपने देखा होगा कि यूएसए, आपका रसिया, जापान, फ्रांस, ब्रिटेन, ये सभी काफ़ी एडवांस हो चुके हैं, ठीक है ना। तो भविष्य में युद्ध की तैयारी के लिए भारतीय सेना ने signal technology evaluation and adoption group stage की स्थापना की है। ये अपनी तरह की पहली विशेष प्रौद्योगिकी इकाई है, टेक्नोलॉजिकल यूनिट पहली ये बनाई गई है। अब ये टेक्नोलॉजिकल यूनिट क्या करेगी दोस्तों, इंडस्ट्रियल पॉइंट रिवोल्यूशन 4.0 के तहत जो है बहुत सारे ऐसे तकनीकी आई हैं, जैसे कि artificial intelligence, 5G, 6G network, machine learning, quantum computing, internet of things, आप जो है अन्य जितनी भी अत्याधुनिक संचार प्रौद्योगिकी का अनुसंधान और मूल्यांकन करना। यानी कि ये स्टेज जो ग्रुप होगा यह भारतीय सेना के लिए पहला अपना first it's kind of technological hub और टेक्नोलॉजिकल ग्रुप है, जिसमें हम विभिन्न प्रकार के इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन 4.0 के जितने भी टूल्स हो सकते हैं, रोबोटिक्स हो गया, ठीक है ना, इसमें क्वांटम कंप्यूटिंग हो गया, इंटरनेट ऑफ थिंग्स हो गया, आपका मशीन लर्निंग हो गया, नेटवर्क जो है हाई स्पीड नेटवर्क और एआई बेस्ड जो है ड्रोन, आपके ड्रोन और रोबोटिक्स, इन सभी का उपयोग करके हमारी भारतीय सेना को इक्विप्ड किया जाएगा। भारतीय सेना को और भी ज़्यादा मजबूत करना, जो कि फ्यूचरिस्टिक टेक्नोलॉजी है ये सारी, और भविष्य में इनके खतरे को भी देखा जा सकता है। तो इस वजह से ये सारी चीज़ें जो है आपको जानना ज़रूरी है। तेज नाम याद रखिएगा, भारतीय सेना की पहली जो है तकनीकी इकाई ये बनी हुई है, तकनीकी ग्रुप है ये।
चलिए आगे हम देखते हैं दोस्तों, एक नया टर्म आपको आएगा, मंथली लिक्विडिटी स्ट्रेस टेस्ट। अब होता क्या है दोस्तों, ये क्या है, पहले तो हम इसे जान लेते हैं, फिर इसके बारे में थोड़ा सा अध्ययन हमें करने की आवश्यकता होगी। निवेशकों के हितों की सुरक्षा और पारदर्शिता बढ़ाने के लिए association of mutual fund of India in India AMFI जिसको बोलते हैं, एसेट मैनेजमेंट कंपनीज को, जो एसेट मैनेजमेंट यानी कि आपका जो इन्वेस्टमेंट होता है वह आप किसी न किसी कंपनी के थ्रू लगाते हैं तो वो एसेट मैनेजमेंट बोला जाता है। आपके पैसे को मैनेज करते हैं, विभिन्न म्यूचुअल फंड में लगाते हैं। एसेट मैनेजमेंट कंपनीज को अपनी छोटी और मिड कैप म्यूचुअल फंड योजनाओं के लिए मासिक तरलता तनाव परीक्षण करने का निर्देश दिया है, जिसमें से फ्री फ्लोटिंग जो आपके स्टॉक होंगे उनको उनकी जानकारी आपको मिलेगी। साथ ही साथ आपके एसेट मैनेजमेंट के क्या स्ट्रेस लेवल है उसका पता चलेगा। ये क्या होगा दोस्तों, इन परीक्षणों के परिणाम पिछले महीने के आंकड़ों के आधार पर अगले महीने की 15 तारीख तक एएमसी यानी कि एसेट मैनेजमेंट कंपनीज के आधिकारिक पोर्टल पर और जो एसेट मैनेजमेंट जो आपका एसोसिएशन ऑफ म्यूचुअल फंड है उसके वेबसाइट पर घोषित किए जाने किए जाने हैं, ठीक है ना, जिससे कि कोई भी इन्वेस्टर स्पेकुलेट कर सकता है, अच्छा और बेहतरीन निर्णय ले सकता है म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट को लेकर के। म्यूचुअल फंड में बहुत सारी ऐसी भ्रामक चीज़ें भी फैलाई जाती हैं कि आपका पैसा हमेशा बढ़ेगा ही, लेकिन वो एक रिस्की प्लेटफॉर्म है जिसमें अगर ज़्यादा रिसर्च एंड एनालिसिस आएगी तो वो जो हमारा खास करके जो इन्वेस्टर है वह अपने हितों को अच्छे से देख पाएगा। तो इसके बारे में एक बड़ा अच्छा टर्म है, इसको आप यूज़ कर सकते हैं निबंध में, आपके मुख्य परीक्षा उत्तर लेखन में। मासिक तरलता तनाव परीक्षण, मंथली लिक्विडिटी स्ट्रेस टेस्ट, इसको आप जो है इकोनॉमिक का एक नया टर्म है जी, सीधे आपसे पूछा जा सकता है यूपीएससी यूपीपीएससी एग्जाम में। पोखरा नेपाल की पर्यटन राजधानी बनाई गई। आपको पता है कि दोस्तों नेपाल का एक बड़ा हिस्सा जो है जीडीपी का वह टूरिज्म से आता है। आप सभी को पता है कि नेपाल के पास उतने एसेट, उतनी जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट नहीं है, फिर भी नेपाल ने, सरकार ने अपने पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए पोखरा, पोखरा एक शहर है, को देश की आधिकारिक पर्यटन राजधानी घोषित कर दिया है। इसको आप ध्यान में रखेंगे। एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं प्रश्नों को। प्रश्न, एक प्रश्न जो आपसे पूछा जा रहा है उसके बाद जो है हम मुख्य परीक्षा के प्रश्न पर आज सर्वाइकल कैंसर पर बात करेंगे। सरस्वती सम्मान के बारे में सत्य कथनों का चयन करें। यह सम्मान के के बिरला फाउंडेशन द्वारा उन्नीस सौ इक्यानवे में दिया जाता है। पहला सरस्वती सम्मान हरिवंश राय बच्चन को दिया गया। वर्ष 2023 का सरस्वती सम्मान मलयालम कवि प्रभा वर्मा को दिया गया। आपको बताना है एक दो, दो तीन, एक तीन या उपयुक्त सभी, कौन सा कथन जो है इसमें सही है।
चलिए दोस्तों, उष्णकटिबंधीय चक्रवाती तूफान कहाँ बनते हैं, हाल ही में आए कुछ प्रमुख चक्रवाती तूफानों का वर्णन करें। ये आपको किस पे देना है, ये आपको जो है लिख करके डेली आप रखते रहिए। इसका जो है वीकली आप जो है हमसे कॉपी भी चेक करवा सकते हैं। दोस्तों हमारे कुछ कार्यक्रम हैं, उन कार्यक्रमों से आप जुड़ सकते हैं, जैसे कि हमारा समर्थ बैच है यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा के लिए, कंप्लीट आपका मुख्य परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा सभी के लिए दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे में। ये पूरा एक सौ बीस दिनों की आपकी पूरी डिटेल जो है आपके क्लासेज हैं, सेल्फ स्टडी आप कर सकते हैं। साथ ही हमारा दोस्तों सुधार बैच है आंसर राइटिंग का, जो कि Current Affairs और इस दोनों के लिए शुरू होगा अभी। आ, कुछ कारणों से इसे जो है कुछ दिन के लिए अभी पोस्टपोन किया गया है। <coughs> होली के आसपास जो है इसको लॉन्च किया जाएगा। हालांकि एक प्रश्न उत्तर जो है आपको दिया जा रहा है करंट का डेली। साथ ही दोस्तों लेखनी बैच हमारा शुरू हो चुका है, एसे राइटिंग एक एसे हो चुका है, इस हफ्ते दो एसे और कराए जाएंगे। रामबाण बैच है दोस्तों हमारा प्रारंभिक परीक्षा यूपीपीसीएस के लिए, सचिवालय बैच है roaroreexam के लिए। roaroreexam की मुख्य परीक्षा और प्रारंभिक परीक्षा दोनों के लिए समग्र बैच एक है, इससे आप जुड़ सकते हैं। तो हम लोग बात करते हैं इस पे डिटेल में। तो आप लोग ध्यान दीजिए कि यहाँ पर जो है हम जो है कौन से एक प्रश्न है उसका डिस्कशन कर लेते हैं। डिस्कशन के बाद जो है हम बात करेंगे इस पर। चलिए, तो एक मिनट का आपको आ, दो मिनट का और समय लगेगा। हम बात करते हैं आज के प्रश्नोत्तरी पर। दोस्तों हम देखेंगे सर्वाइकल कैंसर क्या होता है, भारत में सर्वाइकल कैंसर के बढ़ते प्रसार को कैसे हम रोक सकते हैं और ये कैसे जो है कुछ सुझाव अपने प्रस्तुत करें। देखिए सर्वाइकल कैंसर दोस्तों ना महिलाओं में जो ह्यूमन पेपिलोमा वायरस होता है एचपीवी के संक्रमण से पाया जाता है, ठीक है ना। इसका पहला लक्षण जो है आमतौर पर योनि से अनियमित रक्तस्राव होता है और ये रक्तस्राव कब होगा, विशेषकर जब सेक्सुअल रिलेशंस बनते हैं उसके बाद जो है ये ब्लीडिंग तेज़ी से होने लगती है और ये तब तक नहीं दिखता है जब तक कि कैंसर बढ़ ना जाए, यानी कि ये इसके लक्षण जल्दी नहीं देखे जाते हैं। पैंतीस से चौवालीस वर्ष के आयु में इसके लक्षण कभी-कभी देखने को मिलते हैं, लेकिन ऑन एवरेज इसकी आयु जो है वो पचास वर्ष होती है महिलाओं में। और ये आप देखेंगे इससे सर्वाधिक मौतें जो होती है ग्रामीण एरिया में, जो कि <clears throat> इसको जो है हम ट्रेस नहीं कर पाते, महिलाएं जो है काफ़ी जो है अपनी चीज़ों को छुपा के रखती हैं, इससे ये संभावना क्रिएट होती है। <clears throat> तो ये यह कैंसर महिलाओं में औसत आयु जो है पैंतीस से चौवालीस वर्ष के मध्य पाया जाता है। हालांकि ऑन एवरेज अगर आप देखेंगे पूरे विश्व में तो <clears throat> पचास वर्ष के आसपास जो है ये महिलाओं में पाया जाता है। अब ये क्यों होता है दोस्तों, इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। सर्वाइकल कैंसर का कारण जो है, पहला तो है कि यौन संचारित संक्रमण है। सेक्सुअल इंटरेक्शन के कारण जो है ये चीज़ें होती हैं, जैसे एक या अधिक यौन साथी होना, यानी कि सेक्सुअल रिलेशन जो है कई व्यक्तियों के साथ बनाना विदाउट कॉन्डोम, ठीक है ना। तो ये एक बड़ा <clears throat> आ, बड़ी समस्या है। अगर मल्टीपल आपके पार्टनर हैं तो उनके साथ जो है सेक्सुअल सेफ्टी और जो है ये बहुत ज़रूरी होता है। कम उम्र में यौन संबंध बनाना, यानी कि पंद्रह सोलह साल की बच्चियों द्वारा जो है यौन संबंध बनाया जाता है तो उसमें कुछ समस्याएं आती हैं, उससे जो है ट्रांसमिशन हो सकता है। और संक्रमित यौन साथी से, यानी कि आप जिसके साथ भी रिलेशन में हो उसके बारे में जानकारी ना हो, उसके और बीमारियां हो, तो वो बीमारी जो है आपके अंदर फैल सकती है। एक तो होगा सेक्सुअल रिलेशन बनाने से ये सीधे जो है ये वायरस जो है पेपिलोमा वायरस जो है वो ट्रेस पहुंच जाता है। अब ये गर्भ निरोधक गोलियां जो है आजकल जो लड़कियां जो है और विदाउट कॉन्डोम सेक्स करती हैं और साथ में जो है गर्भ निरोधक गोलियां लेती हैं अपने जो है उसके लिए, तो ये क्या करता है, जो भी गोली होगी वो क्या करती है, गर्भाशय पर हिट करती है, जिसके कारण जो है वहाँ पर ये संभावना बनती है कि ये रिस्क जो है कैंसर का बढ़ता जाए, ठीक है ना। अब ये कुछ होता है जैसे वल्वा, योनि और गुदा में कैंसर का होना, यानी कि किसी अन्य कारण से भी वहाँ कैंसर है तो धीरे धीरे योनि में संक्रमित हो जाता है, वो भी सर्वाइकल कैंसर का कारण बनता है। और कमज़ोर प्रतिरक्षा प्रणाली, यानी कि कैंसर आदि कोई बीमारियां हैं जैसे एड्स है, कैंसर है, कीमोथेरेपी दवाएं ले रहे हैं, उसके आधार पर जो है हमारा इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो जाता है, जिसके कारण भी सर्वाइकल कैंसर फैलता है। अगर इसकी रोकथाम की बात करें, भारत में पहले देख लेते हैं आंकड़े क्या कहते हैं। तो भारत में जो कैंसर होते हैं ना, उन सभी कैंसर में सर्वाइकल कैंसर का योगदान जो है छः से उनतीस प्रतिशत है। तिरपन में से एक महिलाओं को ये रेशियो है भारत में, और सौ में से एक महिलाओं पूरे विश्व में अगर देखेंगे, ये सबसे ज़्यादा जो है गरीब देशों में, विकासशील देशों में <clears throat> ये वायरस फैलता है। और चौदह मिलियन नए केसेज जो है पूरे विश्व में प्रतिवर्ष पाए जाते हैं, जिसमें से आठ मिलियन लोगों की डेथ हो जाती है। अगर भारत में और या अन्य कहीं भी रोकथाम की बात करें तो रोकथाम के लिए पप निकोलाउ जो है पैप परीक्षण, जिसको पैप टेस्ट बोलते हैं, वो कराना पड़ता है, बायोप्सी करानी पड़ती है, अवेयरनेस हो ज़रूरी होती है टाइम टू टाइम। जो अभी देखिए बहुत बार जो है आठ से दस सालों तक जो है पैप टेस्ट कराने से अगर कई बार ये होते हैं, आठ से दस वर्ष तक अगर कराने से ये चीज़ें ठीक भी हो जाती हैं और <clears throat> उनकी बायोप्सी आदि के माध्यम से, नहीं तो बाद में जब ये पूरी तरीके से समस्या क्या होती है इस सर्वाइकल कैंसर में, क्योंकि ये लास्ट स्टेज पे ही पता चलता है, जिसमें कीमोथेरेपी आदि करानी पड़ती है, जो कि समस्याओं का एक बड़ा कारण बन जाता है। मेरे ख्याल से आपको क्लास पसंद आई होगी। मिलते हैं हम लोग अगली क्लास में, तब तक के लिए धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और पढ़ते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी।